हे बहत्मा जी हे बाबा जी हम आये हैं हमको बच्चे हो जाए हमारे बच्चे हमारी बात माने इच्छाओं को पूरा करना है इच्छाओं को पूरा करना समसार है इच्छाओं से निवृत्व होना अध्यात्मा है एक Спाध है कि आपके वने परसाई नहीं तो आप साक्षाथ परवात में फुरूंग है जैसे सुशुप्ती में इच्छा नहीं होती आप उस समय पर्माथ में फुरूंग है कि परेशाने यहीं आपको मालूम ने जब तक के उसका ज्ञान नहीं होता तब तक के उपलब्दी नहीं होती इसलिए ज्ञाना देवतों कई वल्ल्यम तो मुद्ध होगी कामनाओं की पुरती इसका कोई अंत नहीं यहीं समझधार स्यूगा कामना कैसे निर्वान होती हैne समझना चाहिए कामना निर्वान होती है दो कारणों से एक तो हमने अपने आपको अपूर्ण माना है और दूसरा जगत को अपने से अन्य माना है और फिर जगत के वस्तों का दर्शन होने के बाद शरवन होने के पश्चान जाना ती फिर इच्छति की वस्तों के बारे में ज ऑपने आपसे भिन्य मानेंगे तब तक के अंतक्र करण में इच्च्छ Así या तो उसका ऐत्याग करो या इसको Islam करो जबीएज इच्छा नहीं होगी तो ना कुछ पाना है ना कुछ खोना है इंच्छा दो प्रकार की होती है कुछ पाने की या खूदे कि freema पिर आखरी में है बट विमुक्ता सुख़ दुख सजने ही यह बहुत सिंपल सांधना यह जगत में हर वस्तु द्वन्द वात्मक है एक बिवस्तु केवल एक नहीं है के वर सुख नहीं होता सुख के साथ दुख भी होता है जैसे किसी भी कोईन को ले लो सिक्के को ले लो तो उसको दो वाजु है हेड एंड टेल इसी प्रकार से हर एक अनुभो की दो वाजु है हर एक अनुभो का सिक्का उसकी दो वाजु है सुक दुख ला बहानी मित्र शत्रु अपना पराया स्वास्त्य रोग देखो तो यह यह ऐसा ही है यह दुनिया का चक्कर तो यह आप यह को कि मुझे दोनों भी साइड सिख्के की यह कि ऐसी हो कि मुझे कि सुख ही दुख मिले नहीं लेकर आइस्वास्ते भी सास्ते मिलेगा नहीं उसमें रोग भी आ जाएंगे देखो इसे लिए संतो गंद्र ग्रवी बुकता सुकवर प्रप्यास नहीं ही जीवन में इस रूपक को लेकर करके पढरेशान होना बंद हो जाओ कैसे हो जाएं दुख आया तो गोड़ी होने का जो अभ्यास है उसको त्याग दो यह दुख आया दुका अनुभा हो रहा है विये दुख मुने छच hasn ये सब बाते जीवन में उतारना उसको कहते हैं अध्यात्म साधना और ऐसी अध्यात्म साधना के करने की समय क्या-क्या विग्णा आते हैं समाधो क्रिय माने तो विग्णा आयां ते वही बलान पहली बाते अनुसंधान राहित्य दूसरा है एकट्र पढ़ लेंगे फिर सम्तीन लय चार तमहा पांच विक्षे पच्छे रसस्वाद साथ शुन्यता आठ एवं इस प्रकार से अनेग प्रकार के विग्णा जब हम अध्यात्म के मार्ग पर चल पड़ते हैं तब ये सब विग्णा आते हैं तो यहां समाधो का आर्थ अपने स्वरुप के अनुभ जिग्णा आते हैं वो बताएं यहां समाधी का आर्थ यह मत पकड़ लेना कि एकदम पत्तर के जैसे बैठे हुए हो गई समाधी नहीं हम अपरुक्षानुभूती का अभ्यास कर रहे हम जड़ समाधी का अभ्यास नहीं कर रहे हैं तो पहली बात है अनुसंधान राहित्य संधान संधी माने जोड़ना अनु माने अखंड कंटिनियूस तो अखंड कंटिनियूस अपने आपको जोड़ना किसके साथ अपने सवरूप के साथ कैसे पती ये हमेशा याद रखे कि वो पहले आदमी है बाद में पती है पुत्र हमेशा याद रखे कि वो पहले आदमी है फिर पुत्र है पिता हमेशा याद रखे कि वो पहले आदमी है फिर पिता है और उसके बाद ये जो पुत्र पती पिता इनके जो जो हमको रोल प्ले करने हैं वो बढ़िया से बढ़िया करें पिर अनुसंदान राहित्य नहीं होगा तो पिर कैसे जिए पिर अपने मंत्र में आ जाओ तो तो आप हंडेट परसेंट एडवन मोर आशाल भी हंडेट परसेंट हैपी तो आप पुत्र होकर के पिता के कारण परेशान नहीं होगे पती होकर के पत्नि के कारण परेशान नहीं होगे और पिता होकर के पुत्र के कारण परेशान नहीं होगे यह कैसे संभाव है करनाटक जो जो आपको काम करना है सिंसेरली करो बढ़िया करो लेकिन करनाटक माने क्या माने उससे कुछ उपलब्दी नहीं होने वाली जैसे एक नटक में काम करता है कि वो राजा है वो किवल एक पार्ड राहा कर रहा है तो अपना पार्ण बढ़िया प्लेकरे इस समय भी उसको यह समर्ण रहता है कि मैं राजा नहीं हूं ये केवल उपाधी कि कारण मुझे राजा कहते हैं बात में नहीं एक्जेक्टली उसी प्रकार से हमको उपाधी के कारण हम पुत्र बने पती बने पिता बने तो जो जो हमारे कर्तव कर्म है जो जो करना योग्य है भी हंडेट परसेंट लेकिन जहां वो नाटक का पार्ट खतम हो गया उतार डालो अपने कप्ड़े और फिर बन जाओ नार्मल कितनी सिंपल साधना है लेकिन होता क्या है हम अपने यह जो अवपाधिक अनेक्ता की काल्पनिक व्यवस्ता है इसको हम सत्यमान के बैठते हैं और इसी लिए अनुसंधान राहित्य हम अखंड रूप से अपने स्वरूप के साथ जुड़े नहीं रहते हैं तो क्या करे अनुसंद्धान राहित्य इससे अटने के लिए जब जांगरत अवस्तामी होते हैं तो पहले जांगरत पुरुष बनते हैं फिर जांगरत पुरुष बनने के पश्चाद फिर जवान मूढे बनते हैं स्तिरी पुरुष बनते हैं उसके पश्चाद फिर धरवान और गरिब बनते हैं उसके पश्चार पती पत्नी भाई बहन माबाप बनते हैं कितने बनावटी हैं कि अनुसंद्धा नराहित्य यहां याद रखना है यार यह सब का सब हमने चोला पहन के रखा है भिन्नत्वकार इसलिए अनेकता का बोजा हमारे सर पर है जरी हमारे सर पर बोजा होगा तो हमको खुशी थोड़ी होती हम परिशान हो जाते हैं देखो इसलिए संतो इसको स्पष्ट समझ लो अउपाधिक अनेकता यह बोजा हमने अपने आप पर लादा है पर इसलिए ना है कर दो कर दो कर दो